नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। हम पढ़ रहे हैं कक्षा आठ की हिंदी की पाठ्यपुस्तक बसंत भाग तीन का पंद्रहवा पाठ, सूरदास के पद। प्रस्तुत पाठ में सूरदास के दो पद दिए गए हैं। पहले पद में श्री कृष्ण द्वारा अपनी माँ से अपनी चोटी के बारे में प्रश्न किया जा रहा है। आइए पद को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। मैया कबही बढ़ेगी चोटी, किति बार मोहि दूध पियत भई, यह अजहू है छोटी। तू तो कहती बल की बेनी जो, वह लांबी मोटी, काड़त गुहत न्यह वावत जहें, नागिन सी भुई लोटी। काचो दूध पियावत पची पची, देती न माखन रोटी, सूर चिरजी वों दो भैया, हरि हलधर की चोटी। प्रस्तुत पद में सूरदास जी बालक कृष्ण के माँ से पूछे गए प्रश्नों का वर्णन करते हुए कहते हैं कि श्री कृष्ण अपनी माँ से पूछ रहे हैं, मैया कब ही बढ़ेगी चोटी, मेरी यह चोटी कब बढ़ेगी? कितनी बार मोहि दूध पियत भई, यह अजहू है छोटी। कितनी बार अर्थात कितनी बार, मोहि मतलब मुझे, दूध पियत भई दूध पीते हुए हो गया है, यह अजहू है छोटी। यह अजहू अर्थात आज भी या अभी भी छोटी ही है। तू तो कहती बल की बेनी जो, वह लांबी मोटी। तू तो कहती है बल की बेनी जो, बल अर्थात बलराम की, बेनी अर्थात चोटी के, जो मतलब समान, वह है हो जाएगी लांबी मोटी, लंबी और मोटी। अर्थात तू तो कहती है कि मेरी जो चोटी है वह बलराम की चोटी के समान लंबी और मोटी हो जाएगी। काड़त गुहत न्यहवावत जय है नागिन सी भुई लोटी। काटते समय अर्थात बाल बनाते समय, गुहत अर्थात गूथते समय, निहवावत नहलाते समय, नागिन सी भुई लोटी, नागिन के समान भूई अर्थात पृथ्वी पर लोटी अर्थात लोटने लगेगी, अर्थात इतनी लंबी और मोटी हो जाएगी कि वह काटते समय, गूथते समय, नहलाते समय नागिन के समान जमीन पर लोटने लगेगी। काचो दूध पियावत पची पची, इसके लिए यानी कि इस चोटी को मोटी और लंबी बनाने के लिए काचो दूध यानी कि कच्चा दूध, पियावत मतलब पिलाती हो, पची पची अर्थात बार बार, देती न माखन रोटी और माखन रोटी नहीं देती हो।
सूर चिर जी वाऊ दो भैया, हरि हलधर की जोटी। सूरदास जी कहते हैं, चिरजीवो अर्थात दीर्घकाल तक जीने वाले दो भैया, ये दोनों भाई हरि और हलधर, हरि अर्थात श्री कृष्ण, हलधर अर्थात हल को धारण करने वाले बलराम की जोटी अर्थात जोड़ी। सूरदास जी कहते हैं कि श्री कृष्ण और बलराम इन दोनों भाइयों की जोड़ी दीर्घकाल तक जीने वाली हो। एक बार पुनः इसका भाव बोलती हूँ। श्री कृष्ण अपनी माँ से पूछ रहे हैं कि माँ, मेरी चोटी कब बढ़ेगी? कितनी बार मैंने इसके लिए दूध पी लिया है, फिर भी यह छोटी ही है। तू तो कहती है कि बलराम की चोटी के समान यह लंबी और मोटी हो जाएगी। और बाल बनाते समय, गूंथते समय और नहलाते समय यह नागिन के समान ज़मीन पर लौटने लगेगी। इसके लिए तू मुझे बार बार कच्चा दूध पिलाती है और माखन रोटी भी नहीं खिलाती है। इस प्रकार सूरदास जी श्री कृष्ण की इस बाल प्रश्नों का वर्णन करते हुए कहते हैं कि श्री कृष्ण और बलराम की यह जोड़ी दीर्घकाल तक जीने वाली हो। अब अगले पद को पढ़ लेते हैं। तेरो लाल मेरो माखन खायो, दोपहर दिवस जानी घर सुनो, ढूंढी ढडोरी आप ही आयो। खोली किवारी पैठी मंदिर में, दूध दही सब सखनी खवायो, उखल चढ़ सीके को लीनो, अनभावत भुई में ढरकायो। दिन प्रति हानि होती गोरस की, यह ढोटा को नए ढंग लायो। सूर श्याम को हटकी न राखे, तै ही पूत अनोखो जायो। प्रस्तुत पद में गोपी द्वारा माँ यशोदा के सामने श्री कृष्ण की शिकायत का वर्णन है, जिसमें गोपी श्री कृष्ण के माखन चुराने की शिकायत लेकर माँ यशोदा के पास में आती हैं और कहती हैं, तेरे लाल मेरो माखन खायो, तेरे लाल ने अर्थात तेरे बेटे ने मेरो माखन खायो, मेरा माखन खा लिया है। दोपहर दिवस जानी घर सुनो, दोपहर में, दिन की दोपहर में, दिवस अर्थात दिन, दोपहर अर्थात दोपहरी में, यानी कि दिन की दोपहरी में जानी घर सुनो, जानकर घर सुनो, घर को खाली देखकर, सोना अर्थात खाली, यानी कि दिन दोपहर में घर को खाली जानकर ढूंढी ढडोरी आप ही आयो, या ढूंढ ढडोरी, यानी कि खोजबीन करके यह अपने आप ही आ जाता है। खोली किवारी पैठी मंदिर में, किवाड़ अर्थात दरवाजे को खोलकर, पैठी अर्थात घुसकर मंदिर में, दरवाजे को खोलकर यह मंदिर में घुस जाता है। दूध दही सब सखनी खवायो, और दूध और दही अप, अपने सखाओं को खिलाता है। उखल चढ़ी सीके को लीनो, उसके बाद यह उखल पर चढ़ता है और सीका अर्थात वह पात्र जिसमें दूध दही रखा जाता है उसको ले लेता है। अनभावत भूई में ढरकायो, और जितना इसे खाना होता है उतना तो ये खाता है, और जब अनभावत अर्थात जब इसे भाता नहीं है या जो पसंद नहीं आता है उसे यह भूई अर्थात जमीन में ढरकायो अर्थात उड़ेल देता है। दिन प्रति हानि होती गोरस की, यह ढोटा कोने ढंग लायो। इस प्रकार दिन प्रतिदिन गोरस अर्थात दूध, दही, मक्खन आदि की हानि हो रही है। यह ढोटा, यह बालक कौने ढंग लायो, यह किस तरह का, यह कैसा तरीका ले आया है, क्योंकि जितना ये खाता है अपने सखियों को खिलाता है और जब इसे नहीं पसंद आता है तो यह उसे ज़मीन पर उड़ेल देता है। इस प्रकार गोरस की अत्यधिक हानि हो रही है और यह लड़का किस कैसा तरीका लेकर आया है। सूर श्याम को हटकी न राखे, तै ही पूत अनोखो जायो। सूरदास जी कहते हैं कि गोपियां यशोदा माँ से शिकायत करते हुए कहती हैं कि तुम श्री कृष्ण की इन लीलाओं के बारे में या इन कार्यों के बारे में बहुत अच्छे से जानती हो, फिर भी तुम शाम को अर्थात श्री कृष्ण को हटकी न राखे, हटकी अर्थात रोक के नहीं रखती हो, उसे मना नहीं करती हो, तहे पूत अनोखो जायो। तुम्हें तो ऐसा लगता है कि तुम तुमने अनोखे पुत्र को जन्म दिया है। जायो का अर्थ होता है जन्म देना। एक बार पुनः इसका भाव देख लीजिए। तेरे लाल ने मेरा माखन खा लिया है, ऐसी शिकायत करती हुई गोपी माँ यशोदा के पास में आती हैं। वो कहती हैं कि दिन की दोपहर में घर को सोना जानकर वह ढूंढ ढांट कर अपने आप भीतर आ जाता है, दरवाजे को खोलकर मंदिर में घुसता है, दूध दही खुद भी खाता है और अपने सखाओं को भी खिलाता है। उखल में चढ़कर सीके को ले लेता है, सीका अर्थात छीके को ले लेता है, और जब तक इसे खाना होता है ये खाता है, और जब इसे पसंद नहीं आता है तो यह उसे ज़मीन में उड़ेल देता है। इस प्रकार तुम्हारा यह लड़का ऐसा कौन सा ढंग ले आया है जिससे प्रतिदिन गोरस अर्थात दूध दही आदि की हानि हो रही है। गोपियां माँ यशोदा से शिकायत करते हुए कह रही हैं कि तुम्हें अपने लाल की इन लीलाओं के बारे में पता है, फिर भी तुम उसे रोक कर नहीं रखती हो। तुम्हें तो ऐसा लगता है जैसे तुमने अनोखे पुत्र को जन्म दिया है। तो ये इन दोनों पदों का भावार्थ था। आशा है आप लोगों को भाव समझ में आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।